मैनेजमेंट के नियम, ये रिचर्ड templar द्वारा लिखा गया है। So the rules of management written by Richard Templar. तो प्रस्तावना। मैनेजमेंट भी बड़ी अजीब चीज़ है। यह एक ऐसी चीज़ है जो हम जीवन में शायद ही कभी करना चाहते हैं। लेकिन फिर भी हम में से ज़्यादातर लोगों को किसी न किसी मोड़ पर यह करना पड़ता है। करियर सलाहकार: तुम स्कूल से निकलने के बाद क्या करना चाहोगे? सोलह साल का लड़का: मैं मैनेजर बनना चाहूँगा। क्या आपके साथ ऐसा हुआ था? नहीं, मेरे साथ भी नहीं हुआ था, लेकिन फिर भी आप मैनेजर बन गए। मैनेजर के रूप में आपसे एक साथ बहुत सी भूमिकाएँ निभाने की उम्मीद की जाती है। शक्ति का स्तंभ, लीडर और नवाचारी, जादूगर, तनख्वाह, संसाधन और अतिरिक्त स्टाफ। पलक झपकते ही ठीक कर देगा। दयालु अंकल, आंटी, रोने के लिए उपलब्ध कंधा, बहुमुखी प्रेरक व्यक्ति, सख्त लेकिन न्यायपूर्ण न्यायाधीश, राजदूत, नेता, वित्तीय जादूगर, गड़बड़ी करने वाला नहीं, संरक्षक, तारणहार और संत। हो सकता है आप उन कर्मचारियों की पूरी फौज के लिए जिम्मेदार हों जिन्हें शायद आपने नहीं चुना हो, जिन्हें शायद आप पसंद न करते हो, जिनमें और आप में शायद कोई समानता न हो तथा जो शायद आपको ज़्यादा पसंद भी न करते हों। आपको उनसे दिन भर पर्याप्त काम करवाना है। आप उनकी शारीरिक, भावनात्मक और मानसिक सुरक्षा तथा देख देखभाल के लिए भी जिम्मेदार हैं। आपको यह पक्का करना होगा कि वे खुद को या एक दूसरे को नुकसान न पहुंचाएं। आपको यह भी पक्का करना होगा कि वे आपके उद्योग के कानूनों के अनुसार काम करें। आपको अपने अधिकार, उनके अधिकार, कंपनी के अधिकार और यूनियन के अधिकार मालूम होने चाहिए। और इन सबसे बढ़कर आपसे यह उम्मीद भी की जाती है कि आप अपना काम भी करेंगे और अच्छी तरह करेंगे। ओह हाँ, और आपको अपना दिमाग ठंडा तथा शांत रखना होगा। आप हो सकता है आप उन कर्मचारियों की पूरी फौज के लिए जिम्मेदार हो जिन्हें शायद आपने नहीं चुना हो, जिन्हें शायद आप पसंद न करते हों, जिनमें और आप में शायद कोई समानता न हो तथा जो शायद आपको ज़्यादा पसंद न करते हों।
चिल्ला नहीं सकते, चीखें नहीं फेंक सकते या किसी कर्मचारी को खास नहीं बना सकते। मैनेजर का काम बड़ा मुश्किल है। आप टीम की देखभाल करने और उससे सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करवाने के लिए जिम्मेदार हैं। टीम के सदस्य कई बार बच्चों जैसा व्यवहार कर सकते हैं, लेकिन आप उन्हें मार नहीं सकते या शायद उन्हें निकाल भी नहीं सकते। कई मौके पर वे तुनकमिजाज किशोरों जैसे व्यवहार करेंगे, देर तक सोएंगे, ऑफिस नहीं आएंगे, आ भी गए तो कोई काम नहीं करेंगे, जल्दी भाग जाएंगे, इसी तरह की बात। आपकी तरह मैंने भी टीमों का प्रबंधन किया है। मेरे मामले में मैंने एक समय में सौ लोगों का प्रबंधन किया है, उन कर्मचारियों का जिनके नाम मुझे मालूम होने की उम्मीद की जाती थी और उनकी छोटी छोटी कमियों को भी। ओह, हीदर मंगलवार को देर तक काम नहीं कर सकती क्योंकि वह अपनी बेटी को प्लेग्रुप से लेने जाती है। ट्रेवर कलर ब्लाइंड है, इसलिए हम ट्रेड शो में उन्हें नहीं रख सकते। लंच के वक्त मैंडी को फ़ोन पर जवाब देने के लिए छोड़ना मूर्खता है क्योंकि इस कारण वह झुलझुलाती है जिससे ग्राहक बिचक जाते हैं। क्रिस टीम में बहुत अच्छी है, लेकिन कोई भी काम अकेले करने के लिए खुद को प्रेरित नहीं कर सकती। रे शराब पीता है और उसे कार से कहीं नहीं भेजना चाहिए। मैनेजर के रूप में आपसे ऊपर के मैनेजमेंट और स्टाफ के बीच सुरक्षा कवच, बफर ज़ोन बनने की उम्मीद भी की जाती है। हो सकता है ऊपर से ऊपर से बकवास आदेश आएँ, लेकिन आपको इसे अपनी टीम से मनवाना होगा होता है। आपको ज़ोर से आह भरने या हंसने से बचना होता है और आपको अपनी टीम से वह काम करवाना होता है भले ही वो बकवास हो। आपको इस साल तनख्वाह में कोई बढ़ोतरी नहीं के आदेश को तर्कपूर्ण साबित करना होता है, भले ही इससे आपकी टीम का मनोबल घट गया हो। आपको बहुत सारी जानकारियाँ गोपनीय रखनी होती है, जैसे टेक ओवर, विलय, अधिग्रहण, गोपनीय सौदे, सीनियर मैनेजमेंट बाईआउट्स आदि। इस तथ्य के बावजूद भी कि अफवाहें उड़ रही हैं और आपकी टीम आपसे लगातार सवाल पूछ रही है। आप सिर्फ अपने कर्मचारियों के लिए ही नहीं बल्कि बहुत सी चीज़ों के लिए जिम्मेदार हैं, जैसे बजट, अनुशासन, आपकी संवाद कार्यकुशलता, कानूनी मामले, यूनियन संबंधी लफड़े, स्वास्थ्य और सुरक्षा संबंधी मामले, कर्मचारियों के व्यक्तिगत मसले, पेंशन, मेडिकल लीव, मैटरनिटी लीव, पैटरनिटी लीव, छुट्टियाँ, जल्दी जाने या बाहर जाने की इजाज़त देना, टाइम शीट, व्हिप राउंड और विदाई के तोहफे, रोस्टर, उद्योग के मानदंड, फायर ड्रिल, प्राथमिक चिकित्सा, हा ताज़ी ताज़ी हवा, गर्मी गर्मी, पानी की व्यवस्था, पार्किंग व्यवस्था, प्रकाश व्यवस्था, स्टेशनरी संसाधन और चाय, कॉफ़ी और इससे ग्राहकों के छोटे से मसले का तो ज़िक्र ही नहीं है। इसके अलावा आपको दूसरे विभागों, दूसरी टीमों, ग्राहकों, senior boss, senior management, board, share holders और अकाउंट्स डिपार्टमेंट से भी जूझना होगा। जब तक कि आप अकाउंट्स डिपार्टमेंट के ही मैनेजर ना हो। आपसे मिसाल पेश करने की उम्मीद की जाती है। आपसे उम्मीद की जाती है कि आप समय के पाबंद रहेंगे और अच्छी पोशाक पहनेंगे, मेहनती, देर तक रुकने वाले, जल्दी उठने वाले, शांत, जिम्मेदार, परवाह करने वाले, ज्ञानी, ईमानदार व्यक्ति की छवि बनाए रखेंगे। बड़ा ही मुश्किल काम है। आपको यह भी ध्यान रखना होगा कि मैनेजर के रूप में आपका मखौल उड़ाया जा सकता है। The office को याद करें। चालबाज और अडंगा डालने वाला मैनेजर बताकर आपका अपमान भी किया जा सकता है। यह मिनिस्टर को याद करें और शायद शायद आपके स्टाफ, शेयर होल्डर्स और या जनता द्वारा आपको अकार्यकुशल भी माना जा सकता है तथा असली काम को निपटाने के निपटाने के लिए आवश्यक भी। और आप तो सिर्फ अपना काम करना चाहते थे। खुशकिस्मती से ऐसे कुछ नुस्खे और तरीके के जिनकी मदद से आप शानदार तरीके के इस चुनौती को पार कर लेंगे और किला फतह कर लेंगे। मैनेजमेंट के नियम, अलिखित, अनकहे, अस्वीकृत नियम। अगर आप इस खेल में एकदम आगे रहना चाहते हैं तो इन नियमों को अपने तक ही रखें। मैनेजमेंट एक कला भी है और विज्ञान भी। इसे कैसे करना है, इस विषय पर हज़ारों पन्नों की ढेरों पुस्तकें लिखी जा चुकी है। अनगिनत प्रशिक्षण पाठ्यक्रम चलते हैं, शायद आप कुछ में गए भी होंगे। बहरहाल किसी भी पाठ्यपुस्तक या प्रशिक्षण पाठ्यक्रम में वे बहुत से अलिखित नियम शामिल नहीं हैं जो आपको अच्छा, प्रभावकारी और शानदार मैनेजर बनाते हैं। इस पुस्तक में हम आपको वे अलिखित नियम बताएँगे। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि आपके अधीन एक या दो या हज़ारों कर्मचारी काम करते हैं, नियम वही रहते हैं। आपको यह ऐसा कुछ नहीं मिलेगा जिसे शायद आप पहले से न जानते हो। अगर आप नहीं जानते हो तब भी उसे पढ़कर आप कहेंगे, लेकिन यह तो।
बहुत स्पष्ट है। हाँ, अगर सोचा जाए तो यह एक सचमुच बहुत स्पष्ट है। लेकिन आज हम जो भाग दौड़ भरी तेज़ रफ़्तार एक एक मिनट बचाने वाली ज़िंदगी जी रहे हैं, उसके चलते हो सकता है आपने इस बात बारे में कभी सोचा ही न हो। नियम तो स्पष्ट है, लेकिन यह स्पष्ट नहीं है कि आप इसका पालन करते हैं या नहीं। यह कहना बहुत अच्छा है, लेकिन मैं जो यह बात पहले से ही जानता हूँ। हाँ, स्मार्ट व्यक्ति के रूप में आप शायद जानते हो, लेकिन हर नियम के बारे में खुद से ईमानदारी से पूछें, क्या आप इस पर अमल करते हैं, इसके हिसाब से काम करते हैं, इसे पैमाना बनाकर काम करते हैं, क्या आपको यकीन है? मैंने इस नियमों को आपके लिए दो खंडों में व्यवस्थित किया है। आपकी टीम का प्रबंधन, आपका प्रबंधन। मुझे लगता है यह बहुत आसान होना चाहिए। नियमों को महत्व के हिसाब के किसी खास क्रम में नहीं जमाया गया है। सबसे पहले दिए गए नियम के बाद के नियमों से ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है। ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है। सभी नियमों को पढ़ लें और फिर उन पर अमल करना शुरू करें। सबसे पहले उन नियमों पर अमल करें जो आपको सबसे आसान लगे। इसमें से बहुत से नियम आपस में जुड़ जाएँगे और आप अनजाने में उस पर एक साथ अमल करेंगे लगेंगे। जल्दी ही आप शानदार और आरामदेह, आत्मविश्वासी और दृढ़ मैनेजर की छवि बना लेंगे। जल्द ही आप नियंत्रण में होंगे। हर काम को आसान पाएँगे और कुशलता से प्रबंधन का कर रहे होंगे। यह बुरा नहीं है जब आप इस बात पर विचार करते हैं कि कुछ समय पहले तक आपका कंधा पहिए पर था, नाक मेज़ पर थी, कान ज़मीन पर था और पीठ दीवार से टिकी थी। आप बधाई के पात्र हैं। शुरू करने से पहले हम एक दो मिनट का समय लेकर यह सोच लेते हैं कि प्रबंधन का आखिरी मतलब क्या है। वैसे आपकी जानकारी के लिए बता दूँ, यह उतना आसान नहीं है। यह उतना आसान नहीं है। और सामग्री और सामग्री प्रबंधन की सौंपी गई सत्ता पर कार्य करने के लिए जवाबदेह होता है। मैनेजर मानवीय संसाधनों के लिए उत्तरदायी होता है। वह कंपनी के जीवन मूल्यों को नीतिशास्त्र और संस्कृति के संप्रेषण, पालन एवं प्रचार प्रसार के लिए उत्तरदायी होता है। इसके साथ ही वह वह उस वह संगठन के नेतृत्व करने और परिवर्तन का प्रबंधन करने के लिए भी उत्तरदायी होता है। The leadership network California. अच्छी परिभाषा है, चाहे इसका जो भी मतलब हो। हम चाहें हम चाहें हम मैनेजर सभी हैं। हम सभी को प्रबंधन का काम करना है, जो भी हमारे जीवन को ज़्यादा सरल बना दे, बस बोनस है। यहाँ पर जो मैनेजमेंट के नियम दिए गए हैं वे बड़े सरल हैं। वे चालाकी या झूठ पर आधारित नहीं हैं। सच तो यह है कि वे सभी काफ़ी स्पष्ट हैं, लेकिन अगर आप हर एक के बारे में सावधानी से सोचते हैं, हर एक पर अमल करते हैं तो आपको काम और जीवन पर जो फ़र्क पड़ेगा उसे देखकर आप हैरान रह जाएँगे। हो सकता है आप इस पुस्तक में लिखी हर बात जानते हो, लेकिन क्या आप उस पर पालन करते हैं? यह पुस्तक आपको इस दिशा में प्रेरित करेगी ताकि आप अपने ज्ञान पर अमल करना शुरू कर दें। आइए अब काम की बातें करें।